क्या आपका सपना है ssc exam को क्लियर करने का? क्या आपका सपना है ssc के थ्रू एक जॉब पा लेने का? तो ये वीडियो आपके लिए बना है। मैं आपकी english मेंटोर आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Shiksha Ka Manch पे, और आपसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, because ये उन एस्पिरेंट्स के लिए बनी हुई है जो एस्पिरेंट आगे आने वाले टाइम पे ssc exam को क्रैक करना चाहते हैं। इस वीडियो में हम कंप्लीट स्ट्रैटेजी की बात करेंगे कि english सेक्शन को आप किस तरीके से कवर कर सकते हो और english में आप मैक्सिमम स्कोर कैसे ला सकते हैं, because English section बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ssc exam के लिए। जिसने इसमें स्कोर कर लिया उसका सिलेक्शन तो ये समझो शॉर्ट शॉर्ट पक्का हो गया। तो इसी को ध्यान में रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाई है। अगर आप भी ssc की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए कुछ पावर पैक्ड सेशन यहाँ पे लेके आने वाली हूँ जिसमें हम बेसिक से एडवांस सारे कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम कुछ मॉक टेस्ट करेंगे जो कि आपको आपके ssc exam क्लियर करने के लक्ष्य के थोड़ा और पास लेके जाएगा। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। But again I would like to request you please like and share the session so that जितना भी बच्चा परेशान इधर उधर घूम रहा है वो सारा बच्चा यहाँ पे आ जाए और उसको यहाँ से बहुत ही सारी फ्रूटफुल स्ट्रैटेजीज और अप्रोच मिले और वो अपने ssc exam को क्लियर करे और आपको दुआएं दे। चलिए तो आज का सेशन शुरू करते हैं। क्या स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए आपकी? तो सबसे पहले आपको टारगेट करना पड़ेगा गोल सेटिंग पे और मैनेजमेंट पे, ठीक है। मैनेजमेंट किसका? टाइम का। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग गोल सेटिंग की। आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा आप कौन सा एग्ज़ाम देना चाहते हो, ठीक है। कई तरह के एग्ज़ाम्स होते हैं ssc में, आपको कौन सा एग्ज़ाम देना है। टाइम मैनेजमेंट, क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या छोड़ना है, ऐसा सब कुछ पढ़ने वाला नहीं होता। एप्टीट्यूड एग्ज़ाम है, एप्टीट्यूड एग्ज़ाम में यही होता है कि आपको कुछ चीज़ें पढ़नी है, कुछ चीज़ें छोड़नी है। ऐसे गधे वाली, अ, पढ़ाई नहीं करनी है, आपको घोड़ों वाली पढ़ाई करनी है। अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए आपको केवल और केवल वो चीज़ पढ़नी है जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले गोल सेटिंग की बात करूंगी मैं यहाँ पे। सो आपको पता ही होगा ssc में दो तरह के एग्ज़ाम्स होते हैं, एक होता है आफ्टर क्लास ट्वेल्थ, एक होता है ग्रेजुएशन के बाद। जीडी का जो एग्ज़ाम होता है वो आपका बेसिकली टेंथ के बाद भी हो जाता है, बट मैं सोचती हूँ कि जिसने आफ्टर ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन वाले एग्ज़ाम की तैयारी कर ली है वो बच्चा आराम से जीडी का एग्ज़ाम भी दे सकता है। वहाँ पे लैंग्वेज में चॉइस होती है तो आपके पास हिंदी की भी एक चॉइस है, तो आप हिंदी आराम से कर सकते हो। अब आफ्टर ट्वेल्थ एग्ज़ाम्स कौन-कौन से हैं और ग्रेजुएशन के बाद कौन-कौन से एग्ज़ाम हैं, अगर आपको नहीं पता है, अगर आपको अपना लक्ष्य ही आपने निर्धारित नहीं करा है तो उस लक्ष्य तक पहुंचोगे कैसे? मुझे यही नहीं पता मुझे जाना कहाँ है, तो मैं उस लक्ष्य तक पहुंचूंगा या पहुंचूंगी कैसे? तो गाइज़ चलिए बात करते हैं आगे। आफ्टर ट्वेल्थ के बाद मेरे पास ये सारे एग्ज़ाम हैं।
ssc CHSL, जिसको हम कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल बोलते हैं, इसके अंदर कई सारी पोस्ट हैं, बट इसमें से जो मैंने बेस्ट पोस्ट हैं आपके लिए यहाँ पे लिखी हुई हैं, upper divisional clerk, lower divisional clerk, postal assistant, data entry operator और सॉर्टिंग असिस्टेंट। ये सारी पोस्ट के लिए आपको क्या हो सकता है, आपको इस एग्ज़ाम से सिलेक्शन मिल सकता है। दूसरा एग्ज़ाम जो आफ्टर ट्वेल्थ आप दे सकते हो वो कौन सा एग्ज़ाम है, SSC multitasking staff exam, जिसको हम एमटीएस भी बोलते हैं। Then general duty constable GD exam, ये टेंथ के बाद भी आप दे सकते हो, ट्वेल्थ के बाद भी इसमें काफ़ी सारी पोस्ट हैं जो आप दे सकते हो। Then you have SSC C और डी स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम, जो ssc स्टेनोग्राफर के नाम से भी जाना जाता है, वो भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं, लेट अस टॉक के हमारे ग्रेजुएशन के बाद कौन-कौन से एग्ज़ाम हैं, तो आइए वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो ग्रेजुएशन के बाद हमारे पास ssc CGL और ssc CPO का एग्ज़ाम बचता है, जो कि सब इंस्पेक्टर और एसआई का एग्ज़ाम है, जिसमें आप आर्म फोर्स में जाते हैं और दिल्ली पुलिस में आपको कुछ पोस्ट यहाँ पे प्रोवाइड की जाती हैं। जनरली जो ssc exam बेसिकली टारगेट करते हैं वो बच्चे ssc CGL को टारगेट करते हैं, because ssc CGL क्या है, सबसे डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम है ssc exams में। अगर आपने CGL की तैयारी कर ली तो फिर तो आप कोई भी एग्ज़ाम आराम से निकाल सकते हो। और एक बात ध्यान रखिए, ssc exam को क्रैक करने के लिए english और मैथ्स होनी बहुत ज़रूरी है। मतलब english और मैथ्स में आपको फ्लुएंट होना बहुत ज़रूरी है, english और मैथ्स में आपको बेसिकली अच्छा होना ज़रूरी है। मैथ्स आप जल्दी कर पाएँ, विद इन टाइम कर पाएँ, english आप एक्यूरेसी से कर पाएँ, तभी आप एग्ज़ाम को क्लियर करने के बारे में सोच सकते हो। अगर आप ये सोचो कि केवल जीएस और रीजनिंग से मैं एग्ज़ाम क्रैक कर लूँगा या जीएस रीजनिंग और मैथ्स से मैं एग्ज़ाम क्रैक कर लूँगा, तो ऐसा नहीं होगा। या मैं सोचूं जीएस रीजनिंग और english से मैं एग्ज़ाम क्रैक कर लूँ, तो ऐसा नहीं होगा। english और maths plays a very important role in SSC exams. तो ssc exams को क्रैक करना है तो आपको ध्यान रखिए, यहाँ पे आपको english और मैथ्स पढ़नी बहुत ज़रूरी हो जाती है। चलिए आगे चलते हैं, आगे की चीज़ की बात करते हैं। तो मैंने अपना लक्ष्य निर्धारित कर लिया, गोल सेटिंग कर ली कि मुझे कौन से एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करनी है। अगर मैं अभी बारहवीं पास हूँ तो मेरे पास चॉइस है, अगर मैं ग्रेजुएशन पास हूँ तो मेरे पास ये दोनों चॉइस भी हैं, और वो जो बारहवीं पास वाले बच्चे एग्ज़ाम दे सकते हैं वो चॉइस भी हैं। तो मेरे लिए बहुत सारे ऑप्शंस खुल गए। ओके, अब स्ट्रैटेजी कैसे बनेगी, तो ध्यान रखो, एकदम से आप previous year question paper solve करने बैठ जाते हैं कुछ बच्चे, वो चीज़ गलत है। आपको क्या करना है, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप करना है, बेसिक से एडवांस चलना है, पहले बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ना है, उसके बाद एडवांस लेवल पढ़ना है, तब जाके आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे। ध्यान रखो क्या होगा, मान लो आप सीधे यहाँ से यहाँ जंप मारोगे तो गिरने की चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ऐसा हो सकता है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पढ़ो और उनको देख के आप हताश हो जाओ, यार मुझे तो ये आता ही नहीं है। तो ज़रूरी है कि आप धीरे धीरे प्रैक्टिस करें और अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ें। बट ऐसा भी नहीं है कि पंचवर्षीय योजना बना लो उसे, बट ये भी नहीं है कोई चीज़ छोड़ दो। जैसे मान लो आपको अगर कैटेस्ट्रॉफी लिखना है, ठीक है, तो सबसे पहले मुझे अल्फ़ाबेट पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है, ए से ज़ी तक अल्फ़ाबेट पढ़ने पड़ेंगे, फिर मुझे कैट लिखना आना चाहिए, फिर मुझे कॉट लिखना आना चाहिए, फिर उसके बाद मैं कहीं जाके कैटेस्ट्रॉफी लिखूंगी ना। सो वो एक प्रोसेस होता है। अब उस प्रोसेस को ब्रेक करने की कोशिश करोगे तो वो आगे आपको दुख देगा, क्योंकि हमने अपना जो फाउंडेशन था वो तो बनाया ही नहीं, हम सीधे यहाँ पहुँच रहे थे। तो ये फाउंडेशन ही अगर कमज़ोर होगा तो हमारी बिल्डिंग तो ऑब्वियसली कमज़ोर होगी और हम अपने लक्ष्य को प्राप्त ही नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़, क्या पढ़ना है, कौन सी बुक पढ़नी है, कैसे पढ़ना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, आपको बुक्स पता होनी चाहिए, कौन सी अच्छी बुक्स हैं जिनको आपको रेफ़र करना है। आपको कंटेंट पता होना चाहिए, मुझे क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, कौन सी चीज़ों पे ज़्यादा एम्फेसाइज करना है। जैसे अगर हम बात करें CHSL की, वहाँ पे रीडिंग comprehension नहीं आता। अगर हम बात करें CGL tier 1 की रीडिंग comprehension की बहुत कम आने की संभावना है, बिल्कुल भी नहीं आता। हाँ, अगर हम बात करें S S C, S S C C G L tier 2 की, तो वहाँ रीडिंग comprehension आता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपको किस एग्ज़ाम के लिए क्या कंटेंट पढ़ना है, क्या लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी आएगी, क्या-क्या चीज़ें पूछी जाएंगी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखने हैं। और आपको हम लोग यहाँ पे पीडीएफ भी प्रोवाइड करेंगे, हम आपको पूरी हेल्प करेंगे, नोट्स भी प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि आपको ये पता चल पाए कि अल्टीमेटली आपको पढ़ाई शुरू कहाँ से करनी है और कहाँ तक आपको पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगी आपके लिए, ध्यान रखिएगा। सो, बहुत इंपॉर्टेंट है अपना लक्ष्य निर्धारित करो, बहुत इंपॉर्टेंट है एक टाइम निर्धारित करो कि भाई एक साल के अंदर, दो साल के अंदर, छः महीने के अंदर मुझे इस लक्ष्य को प्राप्त करना है। अगर आप अपना टाइम ही निर्धारित नहीं करोगे, ना ही आप अच्छे से पढ़ पाओगे, ना ही आप अच्छे से चीज़ों को समझ पाओगे। फिर उसमें क्या होगा, हम लोग साल दर साल बस अपना एग्ज़ाम देते हुए चले जाएंगे। एग्ज़ाम देना नहीं है, एग्ज़ाम को क्लियर भी करना है। तो उसके लिए जैसे मैंने बताया, आपको पता होना चाहिए कौन सी बुक पढ़नी है, कौन सा कंटेंट पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है। ये english के लिए नहीं, ये आपके अदर सब्जेक्ट्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। मॉक कब लगाने हैं, अब मॉक कितने लगाने हैं, रोज़ एक मॉक लगाना है, मॉक लगा के उसका एनालिसिस भी करना है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स पाँच से सात साल के करने ही करने हैं। दस साल पहले के अगर आप करोगे तो उनसे कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप दो हज़ार के पेपर उठा के बैठ जाओ उनसे कोई फ़ायदा नहीं है। तो अगेन जो दो हज़ार पंद्रह के बाद वाले पेपर्स हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो वही है, आपको ये समझना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज़ करनी है, कौन सी चीज़ को कितना एम्फेसाइज करना है, कौन सी चीज़ को कितनी इंपॉर्टेंस देनी है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब सिलेबस, सिलेबस मुझे पता होना चाहिए कि मेरे एग्ज़ाम में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। अगर हम सारे ही ssc exam की बात करें तो वहाँ पे vocabulary plays a very important role, ठीक है, vocabulary आती है। अगर हम english एज अ सब्जेक्ट की भी बात करें ना, तो गाइज ध्यान रखो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं जो हमारे यहाँ आती हैं। हमारे यहाँ grammar से क्वेश्चन पूछे जाएंगे ssc में या किसी भी एग्जाम में जहाँ पे english पूछी जाती है, ठीक है। वोकैब से बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे और रीडिंग comprehension आएगा। इसके अलावा पैरा जंबल्स और सेंटेंस जंबल्स भी पूछे जाते हैं आपसे आपके एग्जाम में।
सो देखो, क्वेश्चंस बेस्ड होंगे एंटोनिम्स synonyms पे। एंटोनिम्स होते हैं अपोजिट इन मीनिंग, synonyms होते हैं similar in meaning. One word substitution पे बेस्ड होंगे क्वेश्चंस, ईडियम्स और फ्रेजेस पे बेस्ड होंगे क्वेश्चंस। स्पेलिंग का एरर आएगा, आपको एक स्पेलिंग दे दी जाएगी चार तरीके से लिख के, उसमें से आपको सही स्पेलिंग आइडेंटिफाई करनी है, या आपको चार स्पेलिंग दे दी जाएगी, उसमें से जो गलत लिखा हुआ है वो आपको आइडेंटिफाई करना है। फिलर्स आएंगे, फिलर्स मतलब फिल इन द ब्लैंक्स, एक ब्लैंक वाला भी आ सकता है, दो ब्लैंक वाले भी आ सकते हैं, ठीक है। तो फिलर इंपॉर्टेंट है, आते हैं और इनको हमें करना है, ठीक है। क्लॉज टेस्ट आएंगे, क्लॉज टेस्ट और फिलर एक ही जैसा होता है। क्लॉज टेस्ट में क्या होगा, एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा, उसमें पाँच या दस ब्लैंक्स दिए जाएंगे और आपको फिल करने होंगे after reading the passage. Passage के अकॉर्डिंग पैसेज क्या कह रहा है, पैसेज की थीम क्या है, पैसेज की टोन क्या है। उसके बाद नरेशन और एक्टिव पैसिव वॉइस के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच और एक्टिव पैसिव वॉइस, दो से चार क्वेश्चंस आते हैं इस पर, ठीक है। अगेन मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ग्रामर स्किल्स चेक करेगा, एरर स्पॉटिंग आएगा, सेंटेंस करेक्शन आएगा। अगेन चार से पाँच क्वेश्चंस आते हैं। पैरा जंबल्स या सेंटेंस जंबल आएंगे, दो से तीन क्वेश्चन आते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया, किसी किसी एग्जाम में रीडिंग comprehension भी आता है, जैसे सीपीओ में आ सकता है, जैसे आपका स्टेनो में आता है, CGL टीयर टू में आता है, और सिलेबस में तो हर एग्जाम के है, बट पूछा ही नहीं में जाता है बिकॉज वो हायर लेवल ऑफ एग्जाम्स हैं। तो ये मुझे सारी चीज़ पढ़नी है। कोई भी ssc का एग्ज़ाम अगर मैं देना चाहती हूँ या चाहता हूँ, चाहे वो CGL हो, चाहे वो CHSL हो, चाहे वो ssc हो, चाहे वो सीपीओ, ये सारी चीज़ें मुझसे पूछी पूछी जाएंगी। तो मुझे इन सारी चीज़ों की तैयारी करनी है, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जब मैं करें, कराऊंगी आपको, उसमें आपको ये पता चलेगा CGL के लिए क्या लेवल ऑफ डिफिकल्टी होगी, CHSL के लिए क्या लेवल डिफिकल्टी होगी और एमटीएस के लिए क्या लेवल ऑफ डिफिकल्टी होगी। तो वो चीज़ है। सिलेबस सब कॉमन है, लेवल ऑफ डिफिकल्टी अलग-अलग हो जाती है। आगे चलते हैं। तो जैसा मैं पहले स्लाइड से बोलती हुई आ रही हूँ, आपको अपने बेसिक्स कंप्लीट करने हैं। जैसे वोकैब की अगर हम बात करें तो हमें रूट वर्ड्स पढ़ने हैं जो हमें बहुत सारे वर्ड लर्न करा देंगे, ठीक है। हमें कॉमन कंफ्यूजेबल वर्ड्स पढ़ने हैं जो हमें वर्ड्स को लंबे समय तक रिटेन करने में हेल्प करते हैं। जैसे हमारे पास वर्ड होते हैं कॉम्प्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट विद आई इसका मतलब होता है प्रेस करना, कॉम्प्लीमेंट विद ई इसका मतलब होता है कंप्लीट कर लेना। रूट वर्ड कैसे, जैसे बायोलॉजी लिखा हुआ है तो बायो का मतलब लाइफ होता है, लॉजी का मतलब स्टडी होता है। मान लो मेरे पास ये वर्ड आ गया थियोलॉजी, थियोलॉजी में क्या होगा, लॉजी मतलब स्टडी होता है, थी का मतलब होता है गॉड, गॉड या रिलीजन की स्टडी करना is called theology. So again ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ग्रामर में अब क्या होता है, ग्रामर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसी से मैं शुरू करूँगी, जो नेक्स्ट सेशन होगा उसमें ग्रामर ही करेंगे हम लोग, ठीक है।
grammar में ध्यान रखो, हम लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच से शुरू करेंगे। नाउन क्या होते हैं, प्रोनाउन क्या होते हैं, एडवर्ब, एडजेक्टिव, प्रीपोजिशन क्या होते हैं, क्योंकि कुछ बच्चों को यही नहीं पता होता है और जब बेस ही हमारा अच्छा नहीं है तो हम आगे की चीज़ें कर ही नहीं पाते हैं। उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, नाउन के रूल करेंगे, प्रोनाउन के रूल करेंगे, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत क्वेश्चंस आते हैं आपके सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट पे, टेंसेस करेंगे, प्रीपोजिशन के जो रूल्स हैं वो सारी चीज़ें करेंगे। सिमिलरली हम पैराजम्बल के रूल्स करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और रीडिंग comprehension की अप्रोचेस करेंगे और उनकी प्रैक्टिस करेंगे। तो बहुत सारे सेशंस आपके लिए आने वाले हैं, बट यही है कि मैं ये कोशिश करूँगी आपको बिल्कुल बेसिक्स से पढ़ाऊँ। बाकी सारी जगह आपको क्या किया जाता है, आपको केवल मॉक टेस्ट कराया जाता है, बट मैं यहाँ पे कोशिश करूँगी आपके कॉन्सेप्ट्स को पहले पूरी अच्छी तरीके से बिल्ड करूँ, उसके बाद आपसे टेस्ट करवाऊँ। तो हम टेस्ट भी करेंगे और कॉन्सेप्ट भी पढ़ेंगे। कॉन्सेप्ट पे ज़्यादा फोकस रहेगा स्टार्टिंग में, उसके बाद हम लोग टेस्ट करेंगे। ओके, नेक्स्ट चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है अपनी प्रिपरेशन में, स्ट्रैटेजी बनानी है। आपको अपना स्केड्यूल बनाना है, टाइम टेबल बनाना है, डेली सब चीज़ें पढ़नी है। ऐसा नहीं है आज english पढ़ ली, कल मैथ्स पढ़ ली, फिर जीएस चार दिन तक नहीं पढ़ी या english चार दिन तक नहीं पढ़ी। सो ऐसा नहीं है, आपको एक एक घंटा हर एक सब्जेक्ट को देना है, पढ़ना है, एक एक कॉन्सेप्ट पढ़ना है। और दो तरीके से बन सकते हैं, या तो आप अपना टाइम टेबल ऐसे बना लो, एक चैप्टर ख़त्म करना है या आज प-, बीस क्वेश्चन करने हैं इस चैप्टर के, या फिर एक घंटा मुझे पढ़ना है। तो अगेन ये क्वांटिटेटिव भी हो सकता है और क्वालिटेटिव भी हो सकता है। आपको डिसाइड करना पड़ेगा आपको अपना सिलेबस कब तक ख़त्म करना है, ठीक है। तो इसके लिए टाइम एक डिवाइड करना पड़ेगा कि भाई मुझे दो महीने में अपना सिलेबस ख़त्म करना है। मुझे अगर previous year question paper five years के प्रैक्टिस करने हैं तो ये मेरे दस दिन के अंदर हो जाने चाहिए प्रैक्टिस, ठीक है, ये मेरे दस दिन के अंदर प्रैक्टिस हो जाने चाहिए, ठीक है। उसके बाद मुझे मॉक टेस्ट कितने दिन में लगाने हैं, कितने मॉक टेस्ट लगाने हैं एक हफ्ते में, मुझे उस मॉक टेस्ट को एनालाइज करने में कितना ध्यान देना है, ये सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे अपना टाइम एक निर्धारित करना पड़ेगा। बिकॉज अगर टाइम निर्धारित नहीं करोगे ना तो फिर तो चीज़ें चलती रहती हैं। जब वो सेंस ऑफ अर्जेंसी ही नहीं आएगी तो वो चीज़ें चलती ही रहेंगी। तो आपको ये सारी चीज़ें थोड़ा सा सुनिश्चित करनी पड़ेंगी कि आप बिल्कुल फोकस के साथ काम करो, ठीक है। देन इंपॉर्टेंट हो जाता है रीडिंग अ न्यूज़पेपर। रिकमेंडेड है द हिंदू, ठीक है। एडिटोरियल पढ़ना है, पेज नंबर टेन और इलेवन पे आता है एडिटोरियल। आपको यहाँ पे दो आर्टिकल्स होते हैं वो पढ़ना है। फ्रंट पेज की केवल हेडलाइन पढ़नी है, स्पोर्ट्स में केवल हेडलाइन पढ़नी है, किसने कौन सा कप जीता, किसने कितने रन बनाए, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कौन सा अमेंडमेंट हुआ, कौन सी अवार्ड्स दिए गए, कौन से रिवॉर्ड्स दिए गए, ये सारी चीज़ें आपके यहाँ आती हैं, तो आपको केवल हेडलाइन से वो चीज़ें मिल जाएंगी। रीडिंग हैबिट के लिए आपको एडिटोरियल पढ़ना है और जैसे मैंने आपको बताया पेज नंबर टेन पे ये दोनों आर्टिकल्स आते हैं, वो पढ़ने हैं। बट एकदम से स्टार्ट करोगे दोनों आर्टिकल पढ़ना नहीं पढ़ पाओगे। आप ऐसे कर सकते हो, पहले पाँच लाइन पढ़ो, ठीक है, दिन की पाँच लाइन पढ़ो, ये देखो कि मुझको समझ में आ रही है या नहीं आ रही है। फिर जब पाँच लाइन समझ में आने लग जाए, इसको दस पंद्रह बीस कर लो, फिर उसके बाद आर्टिकल पढ़ो। धीरे धीरे पढ़ोगे तो धीरे धीरे कोशिश करोगे तो चीज़ें हो जाएंगी। अगर मन में ठान लोगे कि हाँ न्यूज़पेपर पढ़ना है, english पढ़नी है, because कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जिनके मन में डर ही रह जाता है कि भाई मैं तो कर ही नहीं पाऊँगा, english तो मेरे समझ में ही नहीं आती, हिंदी भी तो भाषा है, वो भी तो हमें आती नहीं थी, वो भी तो हमने सीख ली, ऐसे english भी सीख जाओगे। बट यही है, भाषा से थोड़ा प्यार करो। अगर ये मन में ठान लोगे कि नहीं मुझे नौकरी चाहिए, नहीं मुझे english पढ़नी ही पढ़नी है, तो कोई भी आपको रोक नहीं सकता अपने लक्ष्य के पास तक पहुंचने में। तो न्यूज़पेपर पढ़ना है डेली बेसिस पे, ऑनलाइन पढ़ सकते हो, ऑफलाइन पढ़ सकते हो। इसके अलावा देखो मॉक टेस्ट लगाने बहुत ज़रूरी हो जाते हैं। मॉक टेस्ट लगाओ, उसको एनालाइज करो कि भाई english में अगर मेरे 25 क्वेश्चन थे, मैंने 25 अटेम्प्ट करे, इसमें से 5 गलत हैं, तो वो क्यों गलत हैं? ऐसा होता है दो से तीन क्वेश्चन तो बहुत ही सिली मिस्टेक्स पे गलत हो जाते हैं। तो अगर मैं इसको रिवाइज़ करूँगी तो मुझे रीज़न समझ में आ जाएगा और नेक्स्ट मॉक में मैं अपना स्कोर बढ़ा पाऊँगी। ठीक है, ध्यान रखो बच्चों, english में लोग 25 में से 25 क्वेश्चन करके आते हैं और सही भी करके आते हैं। ठीक है, आपको ये पता करना है मेरा मेरा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट टॉपिक कौन सा है, सबसे वीकेस्ट टॉपिक कौन सा है। स्ट्रॉन्गेस्ट टॉपिक पे और मेहनत करिए, वीकेस्ट टॉपिक को स्ट्रॉन्ग बनाइए। उसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करना ssc exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। लास्ट फाइव टू सेवन ईयर्स के क्वेश्चंस आपको करने ही करने हैं, because बहुत सारे वर्ड्स रिपीट होते हैं, क्वेश्चन भी रिपीट हो जाते हैं बहुत सारे। english में तो बहुत चीज़ें आ जाती हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में से। सो, हर एक एग्ज़ाम, चाहे वो CHSL हो, CGL हो या फिर एमटीएस हो, हर जगह english में तो रिपीट होता ही होता है। जैसे मान लो एक वर्ड दिया, इसके चार ऑप्शंस दे दिए, ठीक है, अब ये ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर था, तो नेक्स्ट एग्जाम में क्या रहा, ये वर्ड यहाँ दे दिया, ये वर्ड यहाँ दे दिया, तो वो वर्ड आपको हेल्प करेगा vocabulary को भी थोड़ा सा ना कन्फाइन करने पे कि मुझे ये सारे वर्ड्स नहीं पढ़ने, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आए थे वो मैं पढ़ लूँगा तो मेरा अस्सी परसेंट काम हो गया, या वो मैं पढ़ लूँगी वो मेरा नब्बे परसेंट काम हो गया। सो I hope समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कह रही हूँ। अगर सेशन को अभी तक भी शेयर नहीं करा है तो सेशन को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आप कोई भी क्लास मिस ना करो, क्योंकि बहुत बढ़िया सेशन यहाँ पे होने वाले हैं। सो गाइज, जैसे मैंने बताया, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करना टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए। पाँच से सात साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करिए, क्योंकि english में तो बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं प्रीवियस ईयर से। ठीक है, और आपको एनालिसिस करना है अपनी, जो भी आप डेवलपमेंट कर रहे हो, जो भी आप अपनी प्रोग्रेस कर रहे हो, जो भी आप अपना हार्ड वर्क कर रहे हो उसका, कि भाई मैं कितना आगे चला। आज मेरे मॉक में अगर पचास नंबर हैं तो कल मेरे मॉक में सत्तर नंबर आने चाहिए, फिर मेरे सौ नंबर आने चाहिए। तो इस तरीके से आपको अपना एनालिसिस करते रहना है। ये चीज़ें बढ़ती रहनी चाहिए। अगर वो स्टेगनेंट हो जाता है, अगर वो रुक जाता है प्रोग्रेस तो भी दिक्कत है, अगर वो प्रोग्रेस नीचे जा रही होती है, प्रोग्रेस की जगह डिग्रेस हो रहा होता है तो भी दिक्कत है। तो एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। सो गाइज आई होप ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी कि मैंने क्या बताया आपको कि एनालिसिस करना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो भी हम टेस्ट लगा रहे हैं। सो, ये कुछ चीज़ें हैं जिनको ध्यान रख सकते हो आप और आगे अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हो। बाकी आप इस वीडियो के नीचे कमेंट भी करना, मैं भी आपको बताऊंगी कि क्या-क्या चीज़ें आपको इंक्लूड करनी है। एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाओ, हर एक सब्जेक्ट को इक्वल टाइम दो, हर एक सब्जेक्ट को इक्वल इंपॉर्टेंस दो, तभी आप ssc exam क्लियर कर पाओगे। अब आगे मैं आपको कुछ क्वेश्चंस कराने वाली हूँ जो कि आपको हेल्प करेंगे समझने में क्या लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी आता है, किस तरीके से आप अब उन क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे या आप कितने तैयार हो ssc exam के लिए। तो आइए आगे चलते हैं, देखते हैं। मैं आपके लिए पच्चीस क्वेश्चंस लाई हूँ फ्रॉम डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं। आपको देखना है कि आपको कितनी चीज़ें आती हैं, आपको इन क्वेश्चन से पता चलेगा क्या लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी है, आप एग्जाम के लिए कितने तैयार हो, आपको कितनी मेहनत और अभी आगे करनी है, तो सारी चीज़ की नॉलेज आपको यहाँ से मिलेगी। सो गाइज कुछ क्वेश्चंस हैं आपके लिए from previous year question paper, जैसा मैंने आपको बताया प्रैक्टिस टाइम है ये। चलिए लेट्स डू इट गाइज, देखते हैं आपका स्कोर कितना आता है। तो वीडियो के एंड में आपको मुझे अपना स्कोर बताना है कि पच्चीस में से कितने क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाए। So let us start with the quiz. पच्चीस क्वेश्चन होंगे, उसमें आपको अपना स्कोर बताना है। केवल सही जो भी आंसर दो वो कैलकुलेट करना, कोई भी नेगेटिव मार्किंग आज हम कुछ नहीं करने वाले। आज जैसे I am giving you the idea किस तरह की चीज़ें आपके यहाँ आने वाली हैं। तो अगर क्वेश्चन नहीं भी आ रहे हैं कोई बात नहीं, बट ये समझो कि भाई किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, उनको कैसे सॉल्व करना है, उनको आप किस तरीके से और इफेक्टिवली अटेम्प्ट कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आपको पता करते हुए चलनी है। तो चलिए guys, let us move to the first question. Here is the first question. आपको यहाँ पे बताना है choose the misspelled word from the given alternative. जो भी मिसस्पेल्ड वर्ड है, देखो एनवायरनमेंट है, सबसे पहला वर्ड इज एनवायरनमेंट. एनवायरनमेंट होता है आपका सराउंडिंग, तो ये तो स्पेलिंग ठीक लिखी हुई है। रिदम, रिदम का मतलब होता है ट्यून, ठीक है, जो चीज़ें ट्यून में चलती हैं, ये भी ठीक लिखा हुआ है। ह्यूमरस का मतलब होता है मजाक, ठीक है, ये भी स्पेलिंग ठीक है। डेबरी, डेबरी होता है मलबा, मलबे की स्पेलिंग है debris. So guys fourth word देखो, the word is debris, okay, but इसकी स्पेलिंग क्या होती है, प्रोनाउंस तो डेबरी ही होता है ये, बट इसकी स्पेलिंग क्या होती है, डेब्रिस होती है, ये स्पेलिंग होती है इसकी, ये डेब्रिस प्रोनाउंस होना चाहिए, बट इसकी ओरिजिनल प्रोनाउंसिएशन है डेब्री। तो एस साइलेंट होता है यहाँ पे। डेब्री का मतलब होता है मलबा, रुबल्स, जो टूटा फूटा चीज़ बचती है ना, मान लो जैसे अर्थक्वेक आया या कोई एक्सीडेंट हो गया, उसके बाद जो मलबा बचता है वो डेबरी कहलाता है। तो हमें ढूंढना था मिस स्पेल्ड वर्ड, यहाँ पे मिस स्पेल्ड वर्ड क्या है, डेबरी है, क्योंकि ये एस के साथ लिखा जाता है, प्रोनाउंस डेबरी होता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Akash and Deepak dash together for a long time. तो पास से कोई चीज़ अब तक चल रही है तो वो किस में लिखी जाती है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में, क्योंकि अभी भी चल रहा है तो कॉन्टिन्यूस में जाएगा ये। तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में क्या होता है, has oblique have plus been plus verb in I N G लगता है। अब यहाँ पे देखो, बिकॉज ये आकाश और दीपक दो लोगों की बात हो रही है, द सब्जेक्ट इज प्लूरल, तो यहाँ पे हैव आना चाहिए। तो ये रहा answer, answer is second. So आप देख रहे हो, अगर आपको बेसिक्स की नॉलेज अच्छी है तो आप आराम से क्वेश्चन कर पाओगे, और मेरा यही फोकस रहेगा गाइज, आप लोगों को बेसिक्स में बहुत स्ट्रॉन्ग बना दूं मैं। तो जल्दी जल्दी इस सेशन को लाइक कर दो, इस सेशन को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मैं मत भूलना, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। नेक्स्ट वर्ड देखो, नेक्स्ट वर्ड क्या कह रहा है, दिस इज रीस्टोर। इसके लिए पर डायरेक्शन ज़रूर पढ़ो, क्या कह रहा है, in the following question out of the four given alternative select the one which best expresses the meaning. आपको सिनोनिम ढूंढना है। रीस्टोर का मतलब होता है रीबिल्ड कर देना, किसी चीज़ को दोबारा से चालू कर देना, रीस्टार्ट कर देना, दैट इज़ रीस्टोर। जैसे वाटर की सप्लाई को रीस्टोर कर दिया गया है, रूटीन कर दिया गया है। सो देखो, इंजर का मतलब होता है चोटिल हो जाना, कंप्लीट मतलब पूरा हो जाना, सॉइल नहीं हो सकता आंसर, सॉइल इज मिट्टी, आंसर इज रिकंस्टिट्यूट, दोबारा से कोई चीज़ शुरू कर देना। ठीक है, पिक्चर्स मैंने इसीलिए लगाई हैं जिससे कि आप लोगों को थोड़ा याद करने में आसानी रहे। इस वीडियो को दो बार देखिएगा, ये सारे क्वेश्चंस याद हो जाएंगे, ये सारे वर्ड्स क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में से मैंने ये सारे वर्ड्स आप लोगों के लिए लिए हैं। ठीक है, और सारे क्वेश्चंस भी प्रीवियस ईयर से हैं, तो आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा किस तरह के क्वेश्चंस ssc exams में पूछे जाते हैं। कुछ क्वेश्चन एमटीएस से हैं, कुछ क्वेश्चन जीडी से हैं, कुछ ssc से, ssc cgl से, कुछ सीपीओ से, कुछ एमटीएस से, तो मिक्सचर है ये, तो आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा। चलिए सेशन को लाइक करो, सेशन को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रेज। अब क्या कह रहा है, out of the four alternative select the one which is opposite in meaning. Opposite, तो रेज का मतलब एंगर होता है गाइस, गुस्सा करना, जैसे इतना गुस्सा कर रहा है, बहुत तीव्रता में गुस्सा करना। सो अब देखो, रैथ इज गुस्सा, ये रेज का सिनोनिम है। टेम्पर इज गुस्सा, ये रेज का सिनोनिम है। हीट भी गुस्से के लिए यूज़ होता है। आंसर हैप्पीनेस हो जाएगा। वहाँ वो गुस्सा कर रहा है क्योंकि हमें अपोजिट ढूंढना है, तो आंसर क्या हो जाएगा, happiness. So I hope question सारे क्लियर हो रहे होंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये रहा next question. She asked me if I could meet her.
तो अब डायरेक्शंस पढ़ लो। डायरेक्शंस पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन के लिए। Sentence has been given in active और पैसिव वॉइस, हमें पता नहीं है एक्टिव में या पैसिव में है। Out of the four alternative select the one which best describe the passive और एक्टिव वॉइस। एक्टिव में है तो पैसिव बना दो, पैसिव में है तो एक्टिव बना दो। She asked me if I could meet her, active में है तो एक्टिव वॉइस में जो कंपोजिशन ऑफ सेंटेंस रहती है वो कुछ ऐसे रहती है, subject plus verb plus object. जब हम इसे पैसिव में चेंज करते हैं तो क्या होता है, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाता है, ऑक्सिलरी वर्ब हम ऐड कर देते हैं, वर्ब की पास्ट फॉर्म हो जाती है और बाय लग जाता है और क्या होता है यहाँ पे सब्जेक्ट एंड में आ जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा, सब वह सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन जाएगा, ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाएगा। सो देखो, if I could be met her, it was asked by her, no, बहुत ही ज़्यादा अटपटा सा है। If I was asked to meet her, no, क्योंकि इफ़ होना ज़रूरी है, आप कोई भी चीज़ सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, कोई भी चीज़ ऐड नहीं कर सकते, ठीक है, हर चीज़ कम्प्लीटली होनी चाहिए सेंटेंस में। I was asked if I could meet her, ये अच्छा ऑप्शन है। ये थोड़ा इलेबोरेटिव था बट यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐड हो गई थी। नन ऑफ द अबव तो हो नहीं सकता। The correct answer option is option number C. So I hope this question is clear. अगर ये क्वेश्चन क्लियर है तो प्लीज़ एक बार जल्दी से सेशन को लाइक कर दो, सेशन को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, sixth. In the following question out of the four alternative select the alternative which best describes the meaning of this idiom और phrase order of the day. Order of the day होता है जो चीज़ें रूटीनली चलती हैं, ठीक है, जो चीज़ें आपका डेली रूटीन होती हैं, जो चीज़ें आपका डेली स्केड्यूल होती हैं, उनको हम ऑर्डर ऑफ द डे कहते हैं। जैसे corruption is order of the day in India, तो वो चीज़ें जो बहुत रूटीन होती हैं। तो कोर्ट्स ऑर्डर नहीं हो सकता। एंड ऑर्डिनेंस का मतलब होता है ऑर्डर, कि भैया एक रूल एक ऑर्डर। इन फैशन मतलब रेगुलरली होने वाली जो चीज़ें रेगुलरली होती हैं, है ना। एंड अनप्रैक्टिस्ड लॉ, तो ये भी नहीं हो सकता। The correct answer is in fashion. So guys ध्यान रखो, जो ईडियम्स होते हैं उनके फिक्स्ड मीनिंग होते हैं और आपको उन फिक्स्ड मीनिंग को याद ही करना पड़ेगा। अगर आप उन्हें याद नहीं करते हो तो फिर आपको एग्जाम में बहुत दिक्कत हो सकती है। चलो अभी हम सिक्स्थ क्वेश्चन पे हैं। Let us move on to the seventh question. और आपको सेशन को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो देखो क्या कह रहा है, majority of the white American is casting their vote for Republic nominee Donald Trump. ठीक है, सो अब ध्यान रखो ये क्वेश्चन सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का क्वेश्चन है। अगर मेजॉरिटी अकेला होता, ठीक है, the majority wins the election, इस तरीके से लिखा जाता, ठीक है। बट अभी क्या हुआ है, the majority ऑफ मेंबर्स अगर लिखा है तो प्लूरल हो गया ये मेंबर्स, विन द इलेक्शन हो जाएगा। तो ध्यान रखो मेजॉरिटी अगर से, अगर अकेला यूज़ किया गया है तो वो सिंगल एंटिटी को डिनोट करेगा, अगर इसके बाद कोई नाउन लगा है तो नाउन के नंबर पे डिपेंडेंट होगा हम कौन सा वर्ब यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो इस तो नहीं यूज़ हो सकता, आर यूज़ होगा। तो मेरे पास ये दोनों ऑप्शन बचे। Majority of the white Americans होना चाहिए, अमेरिकन नहीं होना चाहिए, तो C is the correct answer option. तो ये छोटे छोटे से रूल्स हैं जो आपको याद रखने हैं। अगेन जब ये आप बेसिक पढ़ोगे तभी आपको समझ में आएंगे, ऐसे आपको अलग से चीज़ें समझ में नहीं आ सकती। चलो नेक्स्ट देखो, in the following question out of the four given alternative select the alternative which best substitute the phrase. ठीक है, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन है। A graveyard where dead bodies या डेड, डेड आर बरीड, जो मर जाते हैं उनको दफनाया जाता है। ठीक है, ग्रेवयार्ड मतलब हो गया कब्र, कब्रों का जगह जहाँ पे सारी कब्र होती हैं। अब देखो मॉर्चरी होता है आफ्टर पोस्टमार्टम या आफ्टर जो सर, जब आदमी की ऑटोप्सी हो जाती है तब उसको रखा जाता है। ठीक है, हॉस्पिटल में होता है जहाँ पे मुर्दा घर जिसको हम बोलते हैं। ठीक है, इन्फर्मरी हॉस्पिटल्स को और डिस्पेंसरीज को बोला जाता है। स्कर्ली किचन के पास एक रूम होता है जिसमें आदमी अपने बर्तन धोता है या अपने मसाले वसाले रखता है, उसको हम स्कर्ली बोलते हैं। जो बेसिकली कब्रिस्तान होता है उसका जो english नाम है that is cemetery. Cemetery is the name जो आपको याद रखना पड़ेगा। Cemetery is the correct answer option. तो मॉर्चरी हो गया मुर्दा घर, इन्फर्मरी हो गया हॉस्पिटल या डिस्पेंसरी, स्कर्ली हो गया एक ऐसा कमरा जहाँ पे किचन के बगल में एक कमरा होता है जिसमें आदमी अपने ग्रेन्स, फूड और अपनी वेजिटेबल्स, बर्तन धोना और मसाले वसाले ये सारी चीज़ें रखता है। ठीक है, क्लियर है क्वेश्चन? चलो सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, choose the word from the alternative which given below which nearly opposite in the meaning of the word. तो ये वर्ड कोलाइड नहीं है, ये वर्ड कोल्यूड है। इसका मीनिंग बताना होगा आपको, मुझे कोल्यूड का मीनिंग बताना होगा। तो क्या हो सकता है मीनिंग इसका, आपको इसका मीनिंग बता के मुझे इसका अपोजिट बताना है। सो गाइस, कल्यूड का मतलब होता है कॉन्स्पिरेसी करना, छुप के किसी के खिलाफ षड्यंत्र रचने को हम कोल्यूड बोलते हैं। ठीक है, सो आपको इसका अपोजिट इन मीनिंग बताना है। तो what could be the opposite in meaning. तो इंटरव्यू, कॉन्ट्राइव और कॉन्नाइव नहीं हो सकता क्योंकि इन सब का मतलब होता है छुप के षड्यंत्र रचना। आंसर क्या होगा इसका, विड्रॉ। विड्रॉ का मतलब होता है पीछे हट जाना, किसी चीज़ को कैंसिल कर देना। सो आई होप ये क्वेश्चन समझ में आया। एक बार जल्दी से सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। नेक्स्ट देखो, आपको क्या करना है, you have to improve this particular phrase. Phrase replacement है ये। The roof besides them had a great hole smashed through it, pieces and pieces of glass were lying scattered in every direction. तो जो रूफ है ऊपर जो है उसमें एक होल है, बिकॉज उसमें किसी ने आ, क्या किया था, आ, कुछ स्मैश किया था, पत्थर वत्थर मारा था, और जो ऊपर से ग्लास थे वो सारी जगह फ्लैट स्कैटर बिखरे हुए हैं। ठीक है, अब मुझे यहाँ पे बहुत ही बेसिक कंसेप्ट पता होना चाहिए english का, जिसमें बिसाइड और बिसाइड्स के बीच का डिफरेंस होना चाहिए। ये बिसाइड मतलब होता है बगल में, और ये बिसाइड्स का मतलब होता है अलावा, अपार्ट फ्रॉम। तो रूफ अलावा तो नहीं होगी, बिसाइड्स नहीं होगी, रूट्स रूफ बिसाइड्स देम जो उनके बगल में है। सो आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो दिस इज एडजेसेंट कि भाई उनके बगल में जो है, और बिसाइड्स का मतलब होता है अपार्ट फ्रॉम या एक्सेप्ट फ्रॉम। ठीक है, जैसे they were sitting beside each other, वो एक दूसरे के अगल बगल में बैठे थे। ठीक है, और बिसाइड्स को हम कैसे यूज़ करेंगे, besides the prime minister the cabinet ministers will also accompany him to the conference. तो हम इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। आई होप डिफरेंस अब याद रहेगा आप लोगों को, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बेसिक है। तो इसी तरह की बेसिक चीज़ों की हम बात करने वाले हैं। To be perfectly clear, I am not saying that internet and technology will solve every human ill. So again देखो, ये पार्ट अंडरलाइंड है या ये पार्ट जो है ये इटैलिसाइज्ड है, आपको इस पार्ट को इम्प्रूव करना है अगर इसमें कोई गड़बड़ है तो। टू बी परफेक्टली क्लियर, वैसे तो ठीक लिखा हुआ है पर ऑप्शंस पढ़ लेते हैं। टू बी परफेक्ट क्लियर नहीं हो सकता, टू बी परफेक्ट क्लियरली नहीं हो सकता, बीइंग परफेक्टली क्लियर नहीं हो सकता। The sentence is absolutely right, यहाँ पे किसी भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है। तो ज़रूरी नहीं है हर एक क्वेश्चन में गलती ही मिलेगी आपको, ठीक भी हो सकता है, बट आपके बेसिक्स अच्छे होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, you have to select the misspelled word. अब देखो बहुत प्यारे प्यारे वर्ड हैं यहाँ पे। फास्टीडियस या एक वर्ड होता है फिनिकी, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आता है। One who can not be please, जिसको खुश करना आसान नहीं होता है, ठीक है, उसको हम फास्टीडियस बोलते हैं। प्रिस्टीन वो चीज़ें होती हैं जो प्योर होती हैं, और libertine is somebody who is lustful, जो अपनी सेक्सुअल डिज़ायर को खुल के बता देता है। The correct answer option is urge. Urge का मतलब होता है टू रिक्वेस्ट। जैसे सरकार ने लोगों से अर्ज करी थी जी ट्वेंटी पे कि अपने ऑफिसेस को बंद कर दीजिए क्योंकि लोग इकट्ठे नहीं होने चाहिए, जिससे कुछ मिसहैपनिंग हो सकती है। तो urge is the correct word, जिसकी स्पेलिंग होती है यू आर जी ई, जिसका मतलब होता है टू रिक्वेस्ट और to plea. So I hope ये क्वेश्चन समझ में आएगा। टोटल ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है और जैसे मैंने बोला है आपको, आपको अपना स्कोर बताना है। जो बच्चे अभी जुड़े हैं प्लीज़ सेशन को लाइक और शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। इस सेशन में हमने स्ट्रैटेजी डिस्कस करी थी, स्टार्टिंग में ssc exam के लिए आपकी क्या स्ट्रैटेजी हो सकती है, प्लस हम लोग कुछ सैम्पल क्वेश्चन कर रहे हैं जो आपको आपके लक्ष्य के और पास पहुंचाएंगे, आपको बताएंगे क्या लेवल ऑफ डिफिकल्टी हो सकता है। बढ़िया एक टॉपिक एरर स्पॉटिंग, आपको एरर स्पॉट करना है यहाँ पे। अब देखो कुछ बच्चे क्या करते हैं, एरर को ओमिट करने भी लग जाते हैं, बट वो करोगे ना तो टाइम वेस्ट होगा। केवल एरर स्पॉट करो, ठीक है, कि भाई कहाँ गड़बड़ है, क्या गड़बड़ है, उससे हमारा यहाँ कोई मतलब नहीं है। तो टाइम वेस्ट नहीं करना है, जल्दी क्वेश्चन करने हैं, एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चन करने हैं और कट ऑफ क्लियर करना है, ये हमारा एम होना चाहिए। Some nights dream took her on a stealthy walk. Stealthy का मतलब होता है सीक्रेट वॉक, टेकिंग एडवांटेज या taken advantage of every bush for cover. So देखो, some night dream took her, took her on a stealthy walk, taken advantage of every bush for cover. अब इसमें देखो क्या, क्या गलती होनी चाहिए, या तो टेकिंग हो जाएगा या फिर टुक होना चाहिए। अब अगेन देखो जो करेक्ट यहाँ पे क्या होना चाहिए, error is in option C only, because ये जो होना चाहिए टेकिंग एडवांटेज होना चाहिए। We need a gerund in this sentence, है ना, टुक की ज़रूरत नहीं है, हमें एक जेरेंड चाहिए। जेरेंड वो वर्ड होते हैं जो वर्ब प्लस I N G होते हैं और नाउन की तरह यूज़ हो रहे होते हैं, किसी हैबिट, हॉबी, फिनोमिनन का नाम रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, he might be seen every day with a bag of charcoal towards his back, carrying it to some of his customer. तो वो एवरी डे एक चारकोल के बैग के साथ दिखेगा आपको, बैग उसकी कमर पे होगा और वो उसको अपने कस्टमर्स के लिए ले जा रहा होगा। तो कैरी कर रहा है वो अपने बैग पे, तो टूवर्ड्स तो हो नहीं सकता। टूवर्ड्स का मतलब होता है की तरफ, तो वहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे सही फ्रेज जो होगा that would be on his back. तो जो बैग होगा that would be on his back, not towards his back. जैसे हम ऐसे बोलते हैं we are moving towards the hospital, हम हॉस्पिटल की ओर जा रहे हैं। तो अगेन ये समझना ज़रूरी है कि कौन सा प्रेपोजिशन कहाँ पे लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ग्रेट मैनी स्टूडेंट। अब कुछ लोग बोलेंगे इसी में गलती है, who are good at other subject perform poorly in English, but great many is a right phrase. Great many जो है बहुत सारों को रिप्रेजेंट करता है और इसके साथ क्या होता है, प्लूरल वर्ब का यूज़ करते हैं, वो प्लूरल नाउन का यूज़ करते हैं। तो ऑलरेडी प्लूरल नाउन यहाँ पे स्टूडेंट लगा हुआ है, बट ये ऑलरेडी हो चुका है, तभी तो हम ये बता पा रहे हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो कि अदर सब्जेक्ट्स में अच्छे हैं उन्होंने english में गंदा परफॉर्म किया है। तो ऑब्वियसली परफॉर्म में गड़बड़ है क्योंकि वर्ब की फॉर्म गलत लिखी हुई है, यहाँ पे परफॉर्म्ड आएगा क्योंकि ये एक्शन ऑलरेडी हो चुका है, this action has been already done, तभी वो आपको बता पा रहा है। सो आई होप ये क्वेश्चन समझ में आया, समझ में आया है। सो जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो। एंड गाइज 10 क्वेश्चन और बचे हैं क्योंकि 25 क्वेश्चन का ही सेक्शन आता है आपका हर एक टीयर 1 एग्जाम में, तो वही हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, select the most appropriate meaning of the given idiom through thick and thin. Thick का मतलब होता है जब खुशी होती है, खुशी। थिन का मतलब होता है जब दुख या दुविधा होती है। जैसे पति पत्नी एक दूसरे को प्रॉमिस करते हैं फेरे लगाते हुए, मैं तुम्हारा थिक और थिन में साथ दूंगी, मैं तुम्हारा हर एक सिचुएशन में साथ दूंगी, चाहे सुख आए चाहे दुख आए। तो आंसर देखो क्या होना चाहिए, passing through a thick forest नहीं हो सकता, अंडर ऑल सर्कमस्टांसेस हो सकता है, support under all circumstances. To be scared डर जाना ऑफ स्मॉल डेंजर ये नहीं हो सकता। To be hard hearted in times of loss, कि जब आप हा, आपको कोई लॉस हो रहा है तो आप क्या कर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा अपने दिल को धैर्य बांधे या ढाढ़स बांधे बैठे हुए हो, ठीक है। हार्ड हार्ट मतलब किसी चीज़ को फेस कर लेना। सो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, ठीक है, आंसर वुड बी सेकंड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आ, ये होते हैं क्लॉज टेस्ट। अब क्या होगा, एक पैसेज दिया जाएगा, तो आपको क्या करना है, इस पैसेज को पढ़ना है, इसकी थीम समझनी है कि पैसेज क्या कहना चाह रहा है, तो विद ब्लैंक्स पढ़ लो। टोन समझनी है कि भाई वो पॉजिटिव बात कर रहा है, नेगेटिव बात कर रहा है या न्यूट्रल बात करना है। टेंस समझना है, तो ये टी थ्री इसकी टेक्निक होती है कि कौन सा टेंस यूज़ किया गया है, और अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे क्या करने हैं, क्वेश्चन फिल करने हैं, ये जो, अ, ब्लैंक्स हैं ये फिल करने हैं। तो फर्स्ट ब्लैंक में के लिए आपको कौन सा वर्ड चूज़ करना है इसमें से, ये देखो, a team of engineers dash shown that digital photograph of the hand may dash cholesterol level in the body and serve as an early warning signal dash poor lipid, lipid होता है फैट, हेल्थ या cholesterol with our standard blood test. आ, अब देखो यहाँ पे क्या है, शोन बोल रहा है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे टेंस आइडेंटिफाई करने के लिए तो मुझे नहीं लग रहा कुछ और है, बट शोन है, this is the past form of verb. So a team of scientist are shown नहीं हो जाएगा, हैज़ बीन के साथ वर्ब प्लस I N G लगता। अब इंजीनियर्स है, साइंटिस्ट ने सॉरी इंजीनियर्स है, तो इंजीनियर्स के साथ हैज़ नहीं लगेगा, it would should be have, have shown, क्योंकि हैव के साथ हमेशा पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगती है, ठीक है। यहाँ पे वर्ब प्लस आई एन जी होगी और इंजीनियर्स है तो हैज़ आ नहीं सकता, और आर जो है वो प्रेजेंट टेंस में लगता है तो यहाँ पे सही नहीं होगा, तो हैव शोन आ जाएगा, ठीक है। सेकंड वाले में देखो क्या आना चाहिए, फोटोग्राफ्स ऑफ हैंड में डैश दी कोलेस्ट्रॉल लेवल, तो वो आपको बता देंगे। तो देखो कंजंक्चर नहीं हो सकता, कंडक्ट नहीं हो सकता, कंसील का मतलब हाइड होता है, कंजक्चर होते हैं बेसिकली जो आप अपनी, अ, दिमाग में चीज़ें बना के बैठे रहते हो, जैसे तीन दिगाड़ा काम बिगाड़ा, वो कंजक्चर्स होते हैं हमारे। कंडक्ट मतलब किसी चीज़ को करना, तो ये आंसर हो ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, रिवील, कि वो क्या करता है, वो खुलासा कर देता है, एक्सपोज कर देता है, बता देता है कि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल कितना है बॉडी में। And serve as.
An early warning signal dash poor lipid profile, तो क्या होना चाहिए यहाँ पे? बिफोर नहीं आ सकता, यहाँ एट नहीं आ सकता, बाय तो बिल्कुल भी नहीं आ सकता। Early warning signal of poor lipid profile, ठीक है, पुअर लिपिड प्रोफाइल होगा, ठीक। So I hope cloze test का भी आइडिया क्लियर हो गया है कि क्या करना है आपको इसमें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, these are sentence jumble, okay, ये पार्ट फिक्स है। द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट्स गोल ऑफ, क्या गोल होगा गवर्नमेंट का, आपको वो ढूंढना है। सो देखो पढ़ते हैं क्या कह रहा है आगे। Will remain un-, unfulfilled if the government goal of environmental sustainability, तो नाउन आना चाहिए, सही है। The government goal of inclusive development and economic growth, ठीक है। सो देखो क्या होना चाहिए यहाँ पे, दोनों ऑप्शन अच्छे, दोनों ऑप्शन अच्छे। The environment, the government's goal of environmental sustainability is not addressed. So guys ये तो इसके आगे तो कुछ नहीं लगेगा क्योंकि ये एंड का पार्ट दिखाई दे रहा है। तो the government goals of inclusive development and economic growth will remain unfulfilled, वो हमेशा अनफुलफिल्ड रह जाएँगे if environmental sustainability is not addressed, अगर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी को एड्रेस नहीं किया जाएगा। सो ध्यान रखो, आपका डेवलपमेंट सोसाइटी का तब तक नहीं हो सकता और इकोनॉमिक ग्रोथ तब तक नहीं हो सकती जब तक आप नेचर के को नुकसान पहुंचाना बंद नहीं करोगे। तो एनवायरनमेंट का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पेनी वाइज बन सकते हो, आप छोटा-छोटा गेन कर सकते हो, बट आप पाउंड फुलिश बन जाओगे। जैसे आप देख रहे हो अभी उत्तराखंड वगैरह में बहुत सारी लैंड स्लाइडिंग, भूस्खलन हो रहा है क्योंकि ज़्यादा टूरिस्ट जा रहे हैं वहाँ पे, आ, पहाड़ों को तोड़ा जा रहा है, तो उसकी वजह से ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, एनवायरनमेंट ख़राब हो रहा है। सो आई होप ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, नाइनटीन्थ क्वेश्चन था, ठीक है। आगे चलते हैं ट्वेंटियथ क्वेश्चन की तरफ। अगेन आपको सेंटेंस जंबल दिया गया है। As the government focuses on, noun आना चाहिए, on the people at the heart of its efforts, focuses on improving the economy, it must keep the wellbeing of, wellbeing किसकी होगी, इम्प्रूविंग द इकोनॉमी की तो नहीं होगी, वेलबींग ऑफ पीपल होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि पीपल की ही वेलबींग होती है, इकोनॉमी की वेलबींग कुछ नहीं होती है। ध्यान रखो, इकोनॉमी के साथ वेलबींग वर्ड यूज़ नहीं हो सकता। तो यहाँ पे मैंडेटरी पेयर बन गया, किसका मैंडेटरी पेयर बन गया, एक तो आर का और एक पी का। तो आर और पी मैंडेटरी पेयर्स कहाँ पे बना रहे हैं, यहाँ पे बना रहे हैं आर और पी मैंडेटरी पेयर्स। तो देखो क्या होना चाहिए, as the government focus is on, क्यों होना चाहिए, improving the economy, it must keep the wellbeing of the people at the heart of its effort. तो अगर इकोनॉमी इंप्रूव कर रहे हो तो लोगों का भी इम्प्रूवमेंट हो, लोगों का भी हैप्पीनेस इंडेक्स बढ़े, ये सारी चीज़ों का गवर्नमेंट को ख्याल रखना है। सो गाइज लास्ट के पाँच क्वेश्चन बचे हैं, ठीक है।
जल्दी जल्दी सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो। और ये रहा आपके लिए next question, have you dash any jewellery. अब ये ज्वेलरी होता है ना कि ज्वेलरी होता है, बहुत लोग ज्वेलरी बोलते हैं but it is jewellery. Have you dash any gold jewellery, ठीक है, एनी आएगा क्योंकि क्या होता है जब भी हम नेगेटिव सेंटेंसेस की बात कर रहे होते हैं या इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की बात कर रहे होते हैं तो एनी आता है। जब भी हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस की, पॉजिटिव सेंटेंसेस की बात कर रहे होते हैं तो सम आता है। ब्रॉड तो आएगा ही, फ्यू और लिटिल आ नहीं सकता क्योंकि jewellery could not be few in this case, jewellery could not be little. Few तो हम तब भी यूज़ कर सकते हैं ज्वेलरी, ज्वेलरी पीसेस के साथ, but jewellery can not be few and can not be little. तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बी आंसर ऑप्शन हो जाएगा। तो ध्यान रखना, I have some jewellery हो जाएगा, do you have any jewellery to wear. तो जब भी इंटेरोगेटिव और नेगेटिव सेंटेंसेस होंगे तो एनी यूज़ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the dash lesson of this novel are not worth reading. तो कार्डिनल ऑर्डिनल केस है, द वन और last two novel no, two और last one novel no, the last one and two lesson no, नहीं ये हो सकता है, द लास्ट वन और टू लेसन्स यस, टू और वन और लास्ट नहीं हो सकता। तो कार्डिनल ऑर्डिनल केस अगर हम लगाएंगे या हम जो एडजेक्टिव का भी हम लोग यूज़ करते हैं वो भी ऑर्डर हम लगाएंगे तो C option is the best answer option. के लास्ट के जो लेसन थे, लास्ट के वन और टू जो लेसन्स थे इस नॉवल के, वो वर्थ रीडिंग नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the rich never complains about the inflation so neither do I. अब यहाँ पे इसका आंसर क्या होना चाहिए? अगेन देखो आपको आइडेंटिफाई करना है केवल एरर, ओमिट नहीं करना है। ओमिट मैं आपको करके दिखा रही हूँ, आपको टेंशन नहीं लेनी है कि ओमिशन कैसे होगा। सो गाइज बहुत ही एक सिंपल सा रूल यहाँ पे हम लोग फॉलो करते हैं, देखिएगा। जब भी हमारे पास नेवर होता है, इसके साथ जो वर्ब लगता है ना वो प्लूरल में लगता है, ठीक है। द रिच नेवर कंप्लेन हो जाएगा, ना कि कंप्लेंस होगा। Okay, so the correct answer option is option number A, because the rich यहाँ पे बात कर रहा है पूरे उन रिच लोगों की जो रिच वाली कैटेगरी में आते हैं, और नेवर के साथ हमेशा जैसे I you will never talk to me, है ना, I will never talk to you, he will never talk to me, most of them never talk about this, ऐसा कुछ करके यहाँ पे हम यूज़ करते हैं। फाइन, चलिए second last question for the day. She is very beautiful but does not resemble with any of her family member, no error. So again देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आंसर देखो क्या होना चाहिए यहाँ पे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। क्या कह रहा है, she is very beautiful but does not resemble to, to आता है, रिजेंबल टू आता है, ना कि रिजेंबल विद होता है। So correct answer option is B option over here. So I hope दोनों क्वेश्चंस क्लियर हुए, क्योंकि थोड़ा सा लेवल ऑफ डिफिकल्टी हाई है CGL के क्वेश्चन से।
लास्ट क्वेश्चन इस पूरे सेशन का। सो गाइस जल्दी जल्दी सेशन को लाइक कर दो और शेयर कर दो, उन तक सेशन पहुंचा दो जिन बच्चों तक अभी तक सेशन नहीं पहुंचा है। सो देखो क्या कह रहा है, one who eats too much, जो बहुत ज़्यादा खाता है। ओबीस वो लोग होते हैं जो फैट होते हैं, ओवरवेट वो लोग होते हैं जो फैट होते हैं। आई होप ये वर्ड सुना होगा सब लोगों ने, कॉर्प्स। कॉर्प्स का मीनिंग क्या होता है बताओ जल्दी से ज़रा। यस, कॉर्प में जो ये कॉर्प लिखा हुआ है that is related to body, ठीक है। तो डेड बॉडी को हम कॉर्प बोलते हैं, ह्यूमन की डेड बॉडी को। जो एनिमल की डेड बॉडी होती है उसे कॉर कार्कस बोलते हैं। अब गाइज यहाँ पे क्या पूछ रहा है ये भाई, one who eats too much, जो बहुत ज़्यादा खाता है। अब देखो जब भी यहाँ पे आपके क्या होंगे, synonyms होंगे, वो आंसर नहीं होंगे। अब देखो मेरे पास दो वर्ड्स बचते हैं, ग्लटन एंड कॉप्युलेंट। अब कॉर्पी रिलेटेड टू बॉडी है, कॉर्प भी, कॉर्प्युलेंट भी वो लोग होते हैं जो फैट फैट होते हैं। अब ये वर्ड ग्लटन जो बना है ग्लट से बना हुआ है। ग्लट का मतलब होता है अबंडेंस, बहुत ही ज़्यादा। ग्लटन वो लोग होते हैं जो पेटू होते हैं, बहुत ज़्यादा खाते हैं। अब वो फैट हो भी सकते हैं या नहीं हो सकते, बट वो पेटू होंगे, बहुत ज़्यादा खाएंगे। सो गाइज़ ये आज के सेशन में हम लोगों ने क्या क्या किया वो भी मैं आपको बता देती हूँ। जो लोग बाद में जुड़े हैं, जो पहले से जुड़े हैं उनको पता ही है, इस सेशन को दो बार देखना है आपको। फर्स्ट पार्ट में हमने स्ट्रैटेजी डिस्कस करी, कैसे आप ssc exam के लिए प्लानिंग कर सकते हो, ssc exam को कैसे क्लियर कर सकते हो, अपने लक्ष्य को कैसे पा सकते हो। सेकंड पार्ट में मैंने आपको कुछ सैम्पल क्वेश्चंस कराए जो कि आपको बताएंगे किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, किस तरह से आपको तैयारी करनी है, क्या लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी आती है, कौन-कौन से वर्ड्स आपको पढ़ने हैं, तो वो सारा आपको एक आइडिया मिला। अब ये सारे question previous year question paper से थे, अलग अलग M T S, C P O, C H S L, C G L. So आपको अंदाज़ा हो गया कि क्या क्या चीज़ें पूछी जाती हैं। तो आपने देखा होगा vocabulary का रोल थोड़ा ज़्यादा होता है, grammar का रोल भी थोड़ा ज़्यादा होता है, तो थोड़ा फोकस उन पे करना है। तो अगली क्लास जो हम करने वाले हैं वो पार्ट्स ऑफ स्पीच की करने वाले हैं, क्योंकि मैं grammar शुरू करूँगी सबसे पहले। पार्ट्स ऑफ स्पीच में इंट्रोडक्शन करेंगे हम लोग, भाई नाउन क्या होते हैं, प्रोनाउन क्या होते हैं, एडवर्ब्स क्या होते हैं, एडजेक्टिव्स क्या होते हैं, प्रेपोजिशन, कंजंक्शन, इंटरजक्शंस क्या होते हैं। तो सबसे पहले बिल्कुल बेसिक से शुरू करूंगी, क्योंकि जब तक बेसिक और एड से आप एडवांस पे नहीं पहुंचोगे तब तक आपकी फाउंडेशन अच्छी नहीं होगी और आपका लक्ष्य आपसे दूर भागता रहेगा। सो गाइज़ आज के लिए इतना ही। आई होप सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे, सेशन पूरा समझ में आया होगा। सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस करना, क्योंकि आपको english का एक बहुत अच्छा डोज यहाँ पे मिलने वाला है इस सेशन, इस चैनल पे, Shiksha Ka Manch, आपका अपना चैनल। बेल आइकन प्रेस करोगे तो सारे आपको नोटिफिकेशन मिलेंगे जितनी भी क्लासेस होती हैं आपकी, और आप कोई भी क्लास मिस नहीं कर पाओगे। तो आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही। मैं आकांक्षा कुमार आपको पढ़ा रही थी Shiksha Ka Manch YouTube चैनल पे। आज के लिए इतना। Thank you so much, take care everyone, have a great day ahead, keep happy, keep learning, and God bless you all everyone. Bye.